नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Vinay ERP में। जैसे कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि बहुत सारे भाइयों के पास ये एरर आ रहा है, क्लास डजंट सपोर्ट ऑटोमेशन और डजंट सपोर्ट एक्सपेक्टेड इंटरफेस। ये जो मोस्टली एरर है जी विंडो सेवन में आता है। मैं आपको थोड़ा सा इस एरर के बारे में बता दूं। विंडो सेवन में भी एरर इस कारण आता है क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट ने जो अपनी सर्विसेज हैं धीरे धीरे करके कम कर दी हैं विंडो सेवन में। मोस्टली अभी क्या है, अभी क्रोम का भी के बारे में माइक्रोसॉफ्ट ने बोला है कि क्रोम में भी आपका सॉरी विंडो सेवन में क्रोम आपका धीरे धीरे चलना बंद हो जाएगा, आपको कोई भी नया अपडेट नहीं मिलेगा। सो इस कारण क्या है, पहले तो सुझाव मैं आपको यही दूंगा कि आप विंडो सेवन है आपके पास, उसको विंडो टेन करवाएं। विंडो टेन प्रॉपर जो है वर्किंग में है। विंडो इलेवन भी ना करवाएं, विंडो इलेवन में भी बीटा वर्जन है। विंडो टेन करवाएं सिक्सटी फोर बिट, और विंडो एट में भी ऐसे धीरे धीरे करके एरर आने लग जाएंगे। सो सबसे आज के टाइम में जो बेस्ट विंडो चल रही है विंडो टेन चल रही है। जैसे पहले विंडो सेवन सबसे बेस्ट थी, आज के टाइम में विंडो टेन सबसे बेस्ट है। पूरी अपनी सूटेबल विंडो है और पूरी आपका प्रॉपर चलेगी। ये एरर को आपने किस तरह से सॉल्व करना है उसके बारे में आज आपको पूरी जानकारी देंगे। सो बने रहिए आप हमारी वीडियो के साथ। हमारी वीडियो को जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन दबा दिए ताकि सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग जो भी न्यू अपडेट्स हैं इस तरह के आपको आते रहते हैं, पता चलता रहे तो आपको मिलते रहें वो अपडेट्स। हमारी वीडियो को यार आप लाइक नहीं करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो कृपया जरूर किया करें यार, आपका कुछ नहीं लगता है, जस्ट एक सेकंड का काम है, हमें मोटिवेशन मिलता है जैसे आप लाइक को सब्सक्राइब करते हो। सो आपने यहाँ पे उस एरर को सोल्यूशन करने के लिए आपने क्या डालना है जी, सर्विस पैक वन एंटर कर दोगे जी। सर्विस पैक वन करके एंटर कर दोगे, आपका जो माई कंप्यूटर होगा जी, आपने अपने पहले माई कंप्यूटर में जाके देखना है कि आपका कौन सा आपका बिट का है। मतलब कि जैसे मैं अपना माई कंप्यूटर चेक कर लेता हूँ, अपने कंट्रोल पैनल में आके भी चेक कर सकते हो आप अपनी कंट्रोल पैनल में आके यहाँ पे आपने क्या करना है, सिस्टम एंड सिक्योरिटी में चले जाना है। सिस्टम एंड सिक्योरिटी के बाद यहाँ पे view amount of RAM and processor speed में जाओगे आप, यहाँ पे इस तरह से आपको इंटरफेस खुल जाएगा आपकी सेवन विंडो का। तो वहाँ पे सिस्टम टाइप में लिखा होगा sixty four bit thirty two bit, जो भी बिट लिखा होगा वो आपने ध्यान में रखना है, उसके अकॉर्डिंग ही हमने जो है ये सर्विस पैक की फाइल को हमने डाउनलोड करना है। ये हमारे पास आगे देखो जी, इंस्टॉल विंडो सेवन सर्विस पैक। देखो विंडो सेवन के लिए ही स्पेशल ये चीज़ बनाई गई है, ठीक है जी। इसको आपने यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आ जाना है। वीडियो को अंत तक बने रहिए, अगर आप बीच में स्किप स्किप करके देखेंगे तो आपको प्रॉपर पता नहीं चलेगा और आप फिर गलत कर लोगे, फिर फिर आपका विंडो लॉस भी हो सकता है। सो आपको पहले वार्न कर रहा हूँ, वीडियो को ध्यान से पूरा वीडियो देखें, स्किप ना करें। यहाँ पे आपने गो टू डाउनलोड पेज पे चले जाना है जी। डाउनलोड पेज पे आप जैसे चले जाओगे यहाँ पे आपको शो हो जाएगा कि कौन सा सर्विस पैक करना है। अगर आपकी थर्टी टू बिट है तो आपने ये नीचे वाला कर लेना है, थर्टी टू बिट नहीं है आपका सिक्सटी फोर बिट है, सिक्सटी फोर बिट है तो आपने ये वाला कर।
Maybach music.
Can anybody out there hear Me, hear me. 'Cause I just wanna say.
ऊपर वाला दोबारा बता रहा हूँ, अगर 32 बिट है तो नीचे वाला कर लेना जी। मोस्टली सभी का 64 बिट होता है, तो 64 बिट वाले यहाँ पे हमने इसको क्लिक कर देना है जी। डाउनलोड पे कर लोगे, डाउनलोड पे भी हो जाएगा, कोई इशू वाली बात नहीं है। यहाँ पे देखो इस पर आपको प्रॉपर आपकी डिटेल आ जाएगी, उसके बाद सर्विस पैक की हमारी डिटेल आ गई। यहाँ पे हमने डाउनलोड पे क्लिक कर देना है जी। डाउनलोड पे आप क्लिक करोगे आपके पास इस तरह से दो इंटरफेस खुलेंगे, एक के लास्ट में लिखा होगा डॉट एम एस यू और एक के लास्ट में होगा डॉट ई एक्स सी। ऐसी 32 बिट वाले में भी होगा। तो हमने यहाँ पे ई एक्स सी वाली फाइल को क्लिक करके ये डाउनलोड पे लगा देना है। ये करीब 900 एम बी की फाइल है, सो इंटरनेट वगैरह डाल के रखना है। 900 एम बी की फाइल हमारी डाउनलोड पे लगी है। जैसे डाउनलोड होती है हम वीडियो को पॉज कर देंगे ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। 32 बिट वाले भाइयों को भी दिखा देता हूँ मैं, सेम वैसे ही है। डाउनलोड पे लगाओगे, डाउनलोड पे लगाओगे आपके देखो दो इस तरह से अवेलेबल हो जाएंगे, dot M S U dot E X C. ये ऊपर नीचे आते रहते हैं तो आपने ध्यान रखना है डॉट ई एक्स सी वाला डाउनलोड करना है, ठीक है जी। जैसे ही हमारी फाइल अभी डाउनलोड पे लगी हुई है, सो हम वेट करते हैं, जैसे डाउनलोड होते हैं फिर आपको आगे जानकारी देते हैं किस तरह से इसको इंस्टॉल करना है और किस तरह से आगे इसका आगे प्रोसेस होगा। देखिए 800 के नियर अबाउट हमारी एम बी डाउनलोड हो चुकी है, बस ये थोड़ी सी रह गई है, सो वेट कर लीजिए थोड़ा सा, होती है फिर आपको आगे प्रोसेस दिखाते हैं क्या बात है। देखिए हमारा 903 एम बी पूरा डाउनलोड हो चुका है। आपने क्या करना है, यहाँ पे 3 डॉट में आके यहाँ पे आपने डाउनलोड्स में आ जाना है। डाउनलोड्स में आके आपको ये शो हो जाएगा जैसे मैंने निकाला हुआ था। सो यहाँ पे आपने शो इन फोल्डर पे क्लिक करना है। शो इन फोल्डर पे क्लिक करोगे आपके पास वो डाउनलोड का फोल्डर ओपन हो जाएगा। जैसे देखिए मैंने शो इन फोल्डर पे क्लिक किया, ये मेरा डाउनलोड का फोल्डर ओपन हो गया जी। बाकी सभी को मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ। इसको आपने डबल क्लिक करके जी ओपन कर लेना है। ये थोड़ा सा टाइम लेता है, सो आपने पेशेंस रखनी है, कुछ ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है। देखिए ये इसकी कमांड चल पड़ी थी, थोड़ी सी ब्लैक सी स्क्रीन आई थी, इसकी कमांड चल पड़ी है। देखिए इसने दिखा दिया है कि जो है मेरे कंप्यूटर में विंडो 10 है, मेरे कंप्यूटर में ये डाउनलोड और इंस्टॉल नहीं होगा। आपने सिंपली क्या करना है जी, इसको जब ये डबल क्लिक करके ओपन हो जाएगा, इसको नेक्स्ट नेक्स्ट करके आपने इंस्टॉल कर देना है। जब नेक्स्ट नेक्स्ट इंस्टॉल करोगे तो वहाँ पे आपको दिखाएगा कि ये सर्वर टाइम आपका जो है पीसी रीस्टार्ट होगा। सो यही आपने इसको प्रॉपर डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। अगर फिर भी आपका ये एरर रिसॉल्व नहीं होता है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हमारी टीम इसके रिगार्डिंग आपकी पूरी सहायता करेगी। बाकी बने रहिए आप हमारी वीडियो के साथ, हमारी वीडियो को जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। सो बने रहिए आप हमारे चैनल के साथ। थैंक यू जी, शुक्रिया।